मोधी सन्यमान हानी केस में राहुल गांदी ने दो अगस को सुप्रीम कोर्ट में जवाब दाखिल किया है उन्होंने कोर्ट को बताया कि कानूनी बक्रिया का दुरुपयोख हुआ है उन्होंने कहा कि माफि मांगने से मना करने पर मुझे एहंकारी कहा गया ये निंदनी है राहुल ने आगे कहा कि मान हानी केस में उन्हें अधिक्तम सजा दी गई है इसके चलते संसत सदिस्ता चली गई पुर्नेश मोधी खुद मूल रूप से मोधी समाज के नहीं है ऐसे में उने सजा नहीं मिलनी चाहिए 21 जुलाई को सुप्रिम कोर्ट ने गुजरात सरकार और सुरत के भाजपा विदायक पुर्णेश मोदी को मामले में जवाब देने के लिए कहा था इस पर पुर्णेश मोदी ने कोर्ट में किस पेच का हलाफ नामा दायर करते हुए कहा कि मोदी सरनेम केस में राहूल का रवया हैंकारी है उनकी आच्छी का खारिश कर देना चाहिए राहूल गांदी ने दोज़ा 19 में मोदी सरनेम को लेकर बयान दिया था इसके खिलाफ भाजपा विदायक पुर्णेश मोदी ने मान हानी की शिकायत दर्ज कराई थी मामले में सुरत कोड ने राहूल को दो सल की सज़ा सुनाई थी इसके बाद उनकी सांसदी चली गई थी इसके साथ बने रहे राजणामा टीवी के साथ धन्यवाद